दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे बहुत ही ज़्यादा कमाल के इंडिकेटर के बारे में। ये इंडिकेटर इतना ज़्यादा सिंपल है और इतने ज़्यादा कमाल का है कि ये आपको बताएगा कहाँ सपोर्ट बन रहा है और कहाँ रेजिस्टेंस बन रहा है। बेसिकली एक लाइन आपको दिख रही होगी ग्रीन कलर के अंदर, यहाँ से आपको पता लगेगा कहाँ पर आपको बाय करना है, कहाँ पर आपको सेल करना है, आखिर कौन सा इंडिकेटर हमने यूज़ किया है, कहाँ पर आपका स्टॉप लॉस रहेगा, कितने पॉइंट का आपका टारगेट रहेगा, सब कुछ इस वीडियो में आपको पता लगने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें ताकि इसी तरह की वीडियोस आप आने वाले दिनों में देखते रहें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि निफ्टी बैंक का चार्ट हमने लगा लिया है और 15 मिनट का टाइम फ्रेम हमने यहाँ पर यूज़ किया है। 15 मिनट का टाइम फ्रेम ही आपको यूज़ करना है, गलती से भी आपको 10 मिनट का या 5 मिनट का टाइम फ्रेम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। आपको हमेशा 15 मिनट का टाइम फ्रेम ही यूज़ करना है। ये स्ट्रेटजी 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे ही काम करेगी। दूसरा इसके अंदर इंपॉर्टेंट है हैकनिशी कैंडल का आपको यूज़ करना है। नॉर्मल कैंडल का यूज़ आपको बिल्कुल नहीं करना है, हैकनिशी कैंडल आपको लगा लेनी है। और उसके बाद एक इंडिकेटर जो मैं आपको आने, आगे बताने वाला हूँ, ये इंडिकेटर आपको लगा लेना है। उसके बाद बस आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पर आपको बाय के लिए बोला जाता है वहाँ आपको बाय करना है, जहाँ पर आपको सेल के लिए बोला जाता है आप वहाँ पर सेल कर सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के थ्रू यहाँ पर मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रीन कैंडल यहाँ से बनना शुरू हो गई थी। पहली कैंडल ये बनती है, दूसरी कैंडल ये बनती है, तीसरी कैंडल ये बनती है, चौथी कैंडल ये बनती है। आपको कुछ भी नहीं करना है सर, बन, अ, कैंडल बन रही है आपको बनने देना है, लेकिन जैसे ही इस लाइन के ऊपर कोई कैंडल जाती है तब यहाँ पर आपको एक्टिव हो जाना है। फिर भी आपको फटाफट बाय नहीं करना है, आपको एक दो कैंडल और भी बनने देनी है कैंडल के ऊपर। ठीक है, जैसे कि इस कैंडल ने इस लाइन के ऊपर क्लोजिंग दी, उसके बाद ये कैंडल बनी, उसके बाद ये कैंडल बनी। आप इस वाली कैंडल पे बाय कर सकते थे। एट द मनी का अगर आप यहाँ पर कॉल बाय करते, अगर आप बैंक निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं या निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं और एट द मनी का कॉल अगर आप बाय करते तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तकरीबन आठ सौ अट्ठावन पॉइंट मार्केट यहाँ से ऊपर गया है, यानी कि तकरीबन साढ़े आठ सौ पॉइंट मार्केट ऊपर गया है, यानी कि हमारा बैंक निफ्टी यहाँ से ऊपर गया है। परसेंट वाइज अगर आप देखेंगे तकरीबन दो परसेंट की तेज़ी आपको यहाँ पर दिखाई देगी। एट द मनी का अगर आप कॉल बाय करते एक लॉट के ऊपर 400 पॉइंट तक का प्रॉफिट आपको यहाँ पर मिल सकता था। यहाँ पर आप देख सकते हैं 22 घंटे 15 मिनट का टाइम लगा है, 18 बार्स बने हैं और 22 घंटे के अंदर तकरीबन 400 पॉइंट एक लॉट के ऊपर मुझे लगता है कि कम नहीं होते हैं। ये इंडिकेटर एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस के जैसे ही काम करता है, हालांकि आपको दिखाई नहीं देगा, ये एक लाइन सी बन के आपको दिखाई देगी, लेकिन बेसिकली ये एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस के जैसे ही काम करता है। ठीक है, चलिए और भी कुछ एग्जांपल मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ।
बहुत ही सिंपल ये इंडिकेटर है, एक लाइन आपको यहाँ पर दिख जाएगी और जैसे इस लाइन के नीचे कोई रेड कैंडल क्लोजिंग देती है तब आपको यहाँ पर पुट बाय करना होता है, यानी कि सेल करना होता है। और अगर इसके ऊपर कोई कैंडल क्लोजिंग देती है तब आपको यहाँ पर कॉल बाय करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस कैंडल ने इस लाइन को ब्रेक कर दिया, नीचे की तरफ क्लोजिंग दी, लाइन के नीचे इसने क्लोजिंग दे दी है। आपको क्या करना है, पहली कैंडल को छोड़ देना है, दूसरी कैंडल को भी छोड़ देना है, लेकिन तीसरी कैंडल भी अगर रेड बनती है फटाफट से आपको चौथी वाली कैंडल पे एंट्री बना लेनी है। आप चाहे तो तीसरी वाली पे भी बना सकते हैं अगर वो लाइन के नीचे है, लेकिन अगर आप चौथी पे बनाएंगे तो आपकी एक्यूरेसी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, आपके जो प्रॉफिट करने के चांस हैं वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। एग्जाम्पल के थ्रू मान लीजिए आप इस वाली कैंडल पे एंट्री बना लेते तब क्या होता, यहाँ पर आप देख सकते हैं 438 पॉइंट की गिरावट देखने को मिली है बैंक निफ्टी के अंदर। 13 बार्स बने हैं, 21 आवर्स का टाइम लगा है। पर परसेंट वाइज अगर आप देखेंगे तकरीबन 1% की तेज़ी, सॉरी गिरावट आपको दिखाई देगी बैंक निफ्टी के अंदर। ऐसे और भी कई सारे एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि इस वाली कैंडल ने इस लाइन के ऊपर क्लोजिंग दी, उसके बाद ये कैंडल बनी, उसके बाद ये कैंडल बनी। अगर मान लीजिए आप यहाँ पर बाय कर लेते, उसके बाद मार्केट हमारा कितना ऊपर गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं, तकरीबन 411 पॉइंट मार्केट यहाँ से भी ऊपर गया है। परसेंट वाइज अगर आप देखेंगे तकरीबन 1% की तेज़ी आपको यहाँ पर भी देखने को मिली है। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल मैं आपको और भी दिखाना चाहूँगा। ऐसा नहीं है कि स्टॉक मार्केट के अंदर आप ट्रेडिंग करेंगे तो हमेशा आपका प्रॉफिट ही होगा, अगर आप स्ट्रेटजी को यूज़ करेंगे तो हमेशा आपका प्रॉफिट ही होगा, ऐसा नहीं है। कभी कभार तो आपका लॉस भी होगा, लेकिन ज़्यादातर टाइम आपका प्रॉफिट ही होगा। देखिए स्टॉक मार्केट के अंदर लॉस होना तो आम बात है, प्रॉफिट आपको मिले या ना मिले लेकिन लॉस तो आपका होना ही होना है, ये चीज़ आप पहले ही समझ लीजिए। इसीलिए मैं आप लोगों से बार-बार कहता हूं कि वीडियो को पूरा देखा करें, पता नहीं कौन सा वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल दे। सीखने की कोशिश किया करें सर, ठीक है। स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना हलवा नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पैसा नहीं बनता है। पैसा बनता है सर, उन लोगों का पैसा बनता है जो सीखने पर फोकस करते हैं, जो लगातार मार्केट के अंदर काम करते हैं, जो मार्केट को टाइम देते हैं, ठीक है। अपनी नॉलेज के ऊपर फोकस करिए, एक ना एक दिन आपका पैसा ज़रूर बनेगा। और जैसे कि यहाँ पर आप खुद भी देख सकते हैं कितने सिंपल तरीके से आपको बाय और सेल के सिग्नल मिल रहे हैं, ऐसे ही आपको यहाँ पर काम करना है। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल मैं आपको और भी दिखा सकता हूँ, जैसे कि यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी ये कैंडल जो है इस लाइन के ऊपर चली जाती है, आपको पहली कैंडल छोड़ देनी है, दूसरी कैंडल भी आपको छोड़ देनी है, यानी कि हमारा बैंक निफ्टी तकरीबन 600 पॉइंट मार्केट यहाँ से ऊपर गया है। परसेंट वाइज अगर आप देखेंगे तकरीबन 1.5% की तेज़ी एक बार्स बना है और सिर्फ 15 मिनट के अंदर आपको 600 पॉइंट की तेज़ी देखने को मिली है। यहाँ पर आप खुद भी देख सकते हैं, सिर्फ एक ही कैंडल बनी है, 15 मिनट के अंदर आपको 600 पॉइंट की तेज़ी बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिली है। ठीक है, अब आपका टारगेट क्या रहेगा, स्टॉप लॉस क्या रहेगा, चलिए ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ठीक, देखिए अगर आप ऑप्शन के अंदर काम करते हैं तो ज़्यादा अच्छी बात है क्योंकि ये एक ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है। लेकिन अगर आपको इंट्राडे के अंदर भी प्रॉफिट मिल जाता है तो आप इंट्राडे के अंदर भी निकल सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको होल्ड करना ही करना है। फॉरवर्ड करते हैं, एक या दो दिनों के लिए होल्ड करते हैं, तीन दिनों के लिए होल्ड करते हैं, तो उसके लिए हमेशा आपको एट द मनी के अंदर ही ट्रेडिंग करनी है। कभी भी आपको आउट ऑफ द मनी में बिल्कुल नहीं जाना है, हमेशा आपको एट द मनी के अंदर ही ट्रेडिंग करनी है, एटीएम के अंदर ही करनी है। अब बहुत सारे लोगों को तो पहले से ही पता होगा कि एट द मनी क्या होता है, आउट ऑफ द मनी क्या होता है और इन द मनी क्या होता है, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता है उनको मैं शॉर्टकट में बता देता हूँ। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए अगर बैंक निफ्टी चालीस हज़ार रुपये पर ट्रेड कर रहा है तो आपको चालीस हज़ार का ही कॉल बाय करना है अगर आपको कॉल बाय करने का सिग्नल मिलता है। अगर मान लीजिए आपको पुट बाय करने का सिग्नल मिलता है तो चालीस हज़ार का ही आपको पुट बाय करना है। एट द मनी उसको बोला जाता है जिस जगह पे मार्केट ट्रेड कर रहा है उसी जगह जगह से आपको ट्रेड करना होता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि बैंक निफ्टी हमारा चालीस हज़ार पे चल रहा है और आप यहाँ पर बयालीस हज़ार का, इकतालीस हज़ार का, चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये का कॉल बाय करके बैठे हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका लॉस होना तय है। तो आपको हमेशा एक लॉट बाय करना है, लेकिन एट द मनी के अंदर ही ट्रेडिंग करनी है। सबसे पहली कंडीशन तो ये है, हमेशा आपको एट द मनी के अंदर ही करनी है, तभी आपको यहाँ पर प्रॉफिट मिलेगा, नहीं तो आपका लॉस होना तय है। ठीक है, अगर आप ऑप्शन के अंदर काम करते हैं तो यहाँ पर आपको मैंने कई सारे एग्जाम्पल दिखा दिए, एक दो एग्जाम्पल मैं आपको और भी दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि इस वाली कैंडल ने यहाँ पर क्लोजिंग दी, दूसरी कैंडल आपको छोड़ देनी है, तीसरी कैंडल पे आपको यहाँ पर बाय करना था। ठीक है, और उसके बाद बैंक बैंक निफ्टी जो है वो हमारा तकरीबन दो सौ इक्यासी पॉइंट यहाँ से ऊपर गया है। अगर आप देखेंगे वन आवर फिफ्टीन मिनट का टाइम लगा है, फाइव बार्स बने हैं। ठीक है, तो कई बार आपको 200 पॉइंट भी मिलेंगे, कई बार 400 पॉइंट भी मिलेंगे, कई बार 1000 पॉइंट भी मिलेंगे। ठीक है, ये आपको खुद भी तय करना, खुद ही तय करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ऑप्शन के अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं, आपको एक या दो दिनों के लिए कॉल या पुट को होल्ड करना पड़ता है, तो आप ये समझिए कि आपका जो टारगेट रहेगा, टारगेट की बात की जाए तो टारगेट आपका रहेगा 100 पॉइंट का। ठीक है, अगर मान लीजिए आप कॉल या पुट जो भी बाय करके बैठे हैं, एक से दो दिनों के लिए आपको होल्ड करना पड़ जाता है, तो आपको क्या करना है, 100 पॉइंट का टारगेट लगा देना है। 100 पॉइंट का आपका टारगेट रहेगा।
अब बात करते हैं स्टॉप लॉस की। स्टॉप लॉस आपको रहेगा यहाँ पर 60 पॉइंट का, ठीक है, 60 पॉइंट का स्टॉप लॉस एंड 100 पॉइंट का आपका यहाँ पर टारगेट रहेगा अगर आप ऑप्शन के अंदर ट्रेडिंग कर रहे हैं, ठीक है। एक दो दिन के लिए अगर आपको होल्ड करना पड़ जाता है तो 100 पॉइंट का आपको टारगेट लगाना ही लगाना है। अगर आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज़ करेंगे तो और आपका जो प्रॉफिट है वो और भी ज़्यादा बढ़ सकता है, लेकिन 100 पॉइंट तो आपके कहीं नहीं गए, 100 पॉइंट तो आपको मिल ही जाएंगे, ये मुझे पहले से ही मालूम है। अगर मान लीजिए आप इंट्राडे के अंदर इस स्ट्रेटजी को यूज़ करते हैं, हालांकि इंट्राडे के अंदर स्ट्रेटजी उतने बढ़िया तरीके से काम नहीं करेगी, लेकिन करेगी ज़रूर, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं करेगी, करेगी ज़रूर। कई बार ऐसा भी होता है कि एक दिन के अंदर ही हमें प्रॉफिट मिल जाता है, तो अगर हमें एक दिन के अंदर ही प्रॉफिट मिल जाता है तो हमें क्या ज़रूरत है होल्ड करने की, फिर तो हमें कोई ज़रूरत ही नहीं है होल्ड करने की। तो अगर आप इंट्राडे के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, स्ट्रेटजी को यूज़ करते हैं, तब आपको यहाँ पर 50 पॉइंट का टारगेट रखना है और 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, ठीक है। 30 पॉइंट का स्टॉप लॉस एंड 50 पॉइंट का टारगेट अगर एक दिन के अंदर इंट्राडे के अंदर आपको यहाँ पर मिल जाता है तो चुपचाप से आपको यहाँ से प्रॉफिट लेना है और चुपचाप से यहाँ से निकल जाना है, ठीक है। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज़ आपको ज़रूर करना है क्योंकि मार्केट का कोई भरोसा नहीं है। मार्केट हज़ार पॉइंट भी ऊपर जा सकता है, दो हज़ार पॉइंट भी ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है। तो अगर मान लीजिए कभी ऐसा हो जाता है तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस जो है वो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, आपके प्रॉफिट को कई गुना तक बढ़ा देगा। तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का आपको यूज़ ज़रूर से करना है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक एग्जांपल आपको और भी दिखाना चाहूँगा, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि आखिर कौन सा इंडिकेटर हमने लगाया है और क्या इसकी सेटिंग की है, कहाँ पर आपको ये इंडिकेटर मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये वाली जो कैंडल है इस लाइन को ब्रेक कर देती है और ये दूसरी वाली कैंडल इतनी ज़्यादा बड़ी बन जाती है, ठीक है। दूसरी वाली कैंडल इतनी बड़ी बन गई तो तीसरी वाली कैंडल पर आपको यहाँ पर एंट्री बना लेनी थी। अगर मान लीजिए आप यहाँ पर एंट्री बना लेते तो उसके बाद मार्केट जो हमारा गया है 560 पॉइंट यहाँ से ऊपर गया है। परसेंट वाइज अगर आप देखेंगे तकरीबन डेढ़ परसेंट की तेज़ी आपको बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिली है। एक दिन 15 मिनट का टाइम लगा है, यानी कि तकरीबन 24 घंटे के अंदर आपको 560 पॉइंट की तेज़ी बैंक निफ्टी के अंदर देखने को मिली है। इससे ज़्यादा सिंपल कोई स्ट्रेटजी हो ही नहीं सकती। एक ही इंडिकेटर आपको लगाना है और एक ही इंडिकेटर आपको सब कुछ बताएगा कहाँ पर आपको बाय करना है, कहाँ पर आपको सेल करना है। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, वो ये है, बाय कभी भी आपको करना है तो आपको कोशिश करनी है कि जो कैंडल्स बन रही हैं वो लाइन के आसपास ही होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा दूर हों। अगर आप मान लीजिए आप यहाँ पर बाय करते तो आप प्रॉफिट में होते, आप यहाँ पर बाय करते तो प्रॉफिट में होते, आप यहाँ पर बाय करते तो प्रॉफिट में होते। लेकिन अगर मान लीजिए आप यहाँ पर बाय करेंगे, टॉप पे बाय करेंगे, तब आपका यहाँ पर लॉस भी हो जाएगा। तो आपको हमेशा बाय तभी करना है जब आपको कैंडल आसपास दिखाई दे, लाइन के आसपास कैंडल होनी चाहिए सर, बहुत ज़्यादा दूर नहीं होनी चाहिए। ठीक वैसे ही जब आपको सेल करना है तब भी कैंडल्स लाइन के आसपास ही होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा दूर नहीं होनी चाहिए। एग्जाम्पल के थ्रू अगर आप यहाँ पर पुट बाय कर लेते तो यहाँ पर आप सेल कर सकते थे, ठीक है, आपका काफ़ी अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर बन जाना था।
लेकिन अगर आप यहीं पर पुट बाय करते तब आपका यहाँ पर लॉस हो जाता। तो कभी भी आपको बाय या सेल करना है तो कैंडल्स हमेशा लाइन के आसपास ही होनी चाहिए, ठीक है, तभी आपको यहाँ पर बाय करना है। बहुत ज़्यादा दूर अगर आपको कैंडल्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, ट्रेड को अवॉइड करना है, ट्रेड से दूर रहना है, बिल्कुल भी ट्रेडिंग नहीं करनी है, ठीक है। अब बात करते हैं कि आखिर हमने कौन सा इंडिकेटर लगाया है और ये इंडिकेटर आपको कहाँ पर मिलेगा। देखिए, इस इंडिकेटर की बात की जाए तो ये इंडिकेटर वैसे आपको हर जगह पर मिल जाएगा, लेकिन हम यहाँ पर क्योंकि ट्रेडिंग व्यू को यूज़ करते हैं, ट्रेडिंग व्यू का चार्ट हम यहाँ पर यूज़ करते हैं, तो हम यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू के अंदर जाएंगे, सिंपल इंडिकेटर के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जाएंगे टेक्निकल्स के अंदर। यहाँ पर आपको सर्च करना है मूविंग एवरेज। जैसे ही आप मूविंग एवरेज सर्च करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंपल मूविंग एवरेज के ऊपर आपको क्लिक करना है। टेक्निकल्स के नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं मूविंग एवरेज लिखा हुआ है। सिंपल इस इंडी इस इंडिकेटर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये इंडिकेटर आपके सामने बाय डिफ़ॉल्ट ऐसा लग के आ जाएगा। आपको क्या, क्या करना है, सेटिंग में जाना है, इसकी सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और इनपुट के अंदर जाना है। लेंथ यहाँ पर जो 9 आपको दिखाई दे रही है इसको कर देना है 20, ठीक है। उसके बाद जाना है स्टाइल के अंदर और ये जो कलर वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है इस नीले वाले कलर के ऊपर आपको क्लिक करना है। आप चाहें तो इस नीले वाले कलर को भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ग्रीन कलर को यूज़ करता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आना है, इसकी थिकनेस को बढ़ा देना है और हम 3 पर कर देंगे इसको, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना, सिंपल इसको ओके कर देना है, कट कर देना है यहाँ से। अब ये इंडिकेटर आपके सामने लग के आ चुका है। जैसे कि ये इंडिकेटर पहले काम करता था वैसे ही इंडिकेटर ये काम करेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर इतने सारे एग्जाम्पल आपको दिखाए हैं, वैसे ही ये इंडिकेटर काम करेगा। आप आप इसको निफ्टी के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं, बैंक निफ्टी के अंदर भी कर सकते हैं और किसी भी स्टॉक के अंदर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी के अंदर यूज़ करेंगे तो काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट आपका यहाँ पर बनेगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को ऑल पे ज़रूर सेट करें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलता रहे। अगर आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं एंजल ब्रोकिंग के अंदर तो अभी बहुत बढ़िया ऑफर चल रहा है। आप चाहें तो एंजल वन के अंदर फ्री में अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।